एक तरफ वेस्ट पेंगॉल में कुलकाता में ममता बैनर जी की रैली में पूरा विपक्ष एक जुट हो रहा है मागड बंधन या फिर तीसरे फ्रंट की तैयारी आप इसे कह लिजी और दूसरी तरफ प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी कुछ देर पहले सूरत के हजीरा में उन्होंने L&T Arms System Complex का उधगाटन किया था और उसके बाद उन्होंने केनाइन वज्र की सवारी की है टैंक में वो सवार हुए हैं आपके स्क्रीन पर प्रदान मंत्री की तस्वीरे केनाइन की बात करें अगर टैंक की बात की जाए तो सिर्फ 15 सेकिंड के भीतर कहा जाता है कि तीन गोले ये दाग सकता है और इसे चूनिंग टेस्ट के लिए फिलहाल सेना के पास भेजा भी गया है लेकिन इस समय बहुत ही इंट्रेस्टिंग तस्वीरे आप अपने स्क्रीन पर सूरत के हजीरा से देख रहा है जहां पर एक तरफ कॉम्पलेक्स का उद्गाटन किया गया डिफेंस सेक्टर के लिहा से तस्वीरे बहुत इंट्रेस्टिंग है प्रदान मंत्री को टैंक में एंटर करते हुए के नाइन वजडर टैंक ये और ये एलेंटी प्लांट है प्राइवेट सेक्टर में निर्मान हो रहा है उस लिहासे बेहद है मैं और इसलिए मैं बार-बार आपसे मेकिन इंडिया का जिक्र कर रही हूँ और इस सब के बीच प्रदान मंत्री नरेंद्र मोधी की इस टैंक में सवारी की तस्वीरें आप स्क्रीन पर देख रहे हैं